हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Gk Track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, कुछ दिन पहले मैंने आपको भारत के सभी 28 राज्यों के वर्तमान राज्यपाल व मुख्यमंत्री का एक पूरा वीडियो दिया था, लेकिन उसके बाद दो राज्यों को नए मुख्यमंत्री चेंज किए गए हैं। तो ये जो वीडियो है ये अब तक का पूरा अपडेटेड वीडियो होने वाला है, तो इसलिए वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो आप वीडियो को बिना स्किप के पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य के नए राज्यपाल कौन बने? तो उत्तराखंड के नए राज्यपाल बने हैं गुरमीत सिंह, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। इसी के साथ बात करें उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने थे, तो पुष्कर सिंह धामी बने थे। तो दोनों याद रखने हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पंजाब का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया? तो देखिए पंजाब राज्य के नए राज्यपाल बने बनवारी लाल पुरोहित, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। इसी के साथ देखिए पंजाब राज्य के 20 सितंबर को नए मुख्यमंत्री बने, जिनका नाम है चरणजीत सिंह चन्नी। देखिए कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफा देने के बाद 20 सितंबर को चरणजीत सिंह चन्नी बचे हुए कार्यकाल के लिए पंजाब के नए मुख्यमंत्री बने हैं, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तमिलनाडु राज्य के राज्यपाल कौन बने हैं? तो देखिए तमिलनाडु के नए राज्यपाल बने जिनका नाम है आर एन रवि, यानी कि रविंद्र नारायण रवि, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए आर एन रवि इससे पहले ये नागालैंड के राज्यपाल थे, अब ये तमिलनाडु के राज्यपाल बन गए हैं और तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नागालैंड राज्य के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो देखिए जो नागालैंड के राज्यपाल थे आर एन रवि, तो ये अब तमिलनाडु के राज्यपाल बन गए हैं। तो नागालैंड के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार अब दिया गया है प्रोफेसर जगदीश मुखी को, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और जो प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं ये असम के राज्यपाल हैं, तो इन्हें नागालैंड राज्य के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है, याद रखना है। और नागालैंड के मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो देखिए मणिपुर के नए राज्यपाल बने एल गणेशन, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। एल गणेशन ने नजमा हेपतुल्ला का स्थान लिया है, तो याद रखना है कि मणिपुर के नए राज्यपाल हैं एल गणेशन और यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कर्नाटक राज्य के नए राज्यपाल कौन बने? तो कर्नाटक के नए राज्यपाल बने हैं थावर चंद गहलोत, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और देखिए कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बने थे जिनका नाम है बसवराज बोम्मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश राज्य के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर भी हो जाएगा मंगू भाई छगन भाई पटेल। मंगू भाई छगन भाई पटेल ही मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, आपके लिए जरा सा भी हेल्पफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसके बाद बात करें हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल कौन बने, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर। राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर ये हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल बने हैं। और इसके मुख्यमंत्री कौन है हिमाचल प्रदेश के, तो जयराम ठाकुर हैं।
क्वेश्चन नंबर नौ है, मिजोरम राज्य के नए राज्यपाल कौन बने? तो मिजोरम के नए राज्यपाल बने हैं डॉक्टर हरि बाबू कंभमपति। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, हरि बाबू कंभमपति मिजोरम के नए राज्यपाल बने और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जोराम थंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोवा राज्य के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? तो गोवा के नए राज्यपाल बने हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। तो इसका आंसर बी हो जाएगा और गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, त्रिपुरा के नए राज्यपाल कौन बने? तो त्रिपुरा राज्य के नए राज्यपाल बने हैं सत्यदेव नारायण आर्य। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। और त्रिपुरा के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देब। इसके बाद बात करें झारखंड राज्य के नए राज्यपाल कौन बने? तो झारखंड के नए राज्यपाल बने हैं जिनका नाम है रमेश बेस। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रमेश बेस झारखंड के नए राज्यपाल बने और झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य के नए राज्यपाल कौन बने? तो इसका आंसर ये हो जाएगा बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा के नए राज्यपाल बने हैं और यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। इसके बाद है आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन है वर्तमान में? तो आंध्र प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। और आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो देखिए वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। और इस समय वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। अगला क्वेश्चन है, बिहार के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो आप सभी जानते हैं बिहार के वर्तमान राज्यपाल हैं फागू चौहान। तो इसका आंसर ये हो जाएगा, फागू चौहान बिहार के राज्यपाल हैं और बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य के राज्यपाल कौन है? तो छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान में राज्यपाल हैं अनसुईया उइके। तो इसका आंसर भी हो जाएगा, अनसुईया उइके छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं और छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। क्वेश्चन नंबर अठारह है, गुजरात के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो गुजरात के वर्तमान में राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अब देखिए बात करें मुख्यमंत्री की तो महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो गुजरात के मुख्यमंत्री थे विजय रूपाणी, तो उनका इस्तीफा देने के बाद तेरह सितंबर को गुजरात के नए मुख्यमंत्री बने बचे हुए कार्यकाल के लिए भूपेंद्र पटेल। तो याद रखना है कि बचे हुए कार्यकाल के लिए गुजरात के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं भूपेंद्र पटेल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, केरल राज्य के राज्यपाल कौन है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान वर्तमान में केरल के राज्यपाल हैं और वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं केरल के पिनराई विजयन।
बात करें महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र राज्य के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो महाराष्ट्र के वर्तमान में राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, भगत सिंह कोश्यारी वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। और महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे। अगला क्वेश्चन है, मेघालय के राज्यपाल कौन है? तो मेघालय के वर्तमान में राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। तो इसका आंसर भी हो जाएगा, सत्यपाल मलिक ये मेघालय के राज्यपाल हैं। और मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो ओडिशा के वर्तमान में राज्यपाल हैं गणेशी लाल। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, गणेशी लाल ये ओडिशा के राज्यपाल हैं। और ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन है? तो नवीन पटनायक हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है, राजस्थान राज्य के राज्यपाल कौन है? तो देखिए राजस्थान के वर्तमान में राज्यपाल कौन है, अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सिक्किम के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, गंगा प्रसाद। गंगा प्रसाद वर्तमान में सिक्किम के राज्यपाल हैं और सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना राज्य के राज्यपाल कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, तमिलसाई सुंदर राजन। तमिलसाई सुंदर राजन तेलंगाना के वर्तमान में राज्यपाल हैं और यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आप सभी जानते हैं उत्तर प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, पश्चिम बंगाल राज्य के राज्यपाल कौन है? तो पश्चिम बंगाल के वर्तमान में governor है यानी कि राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, जगदीप धनखड़ ही पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं और यहाँ के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हैं। इसके बाद है, असम के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो असम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, जगदीश मुखी वर्तमान में असम के राज्यपाल हैं। और असम के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं हिमंता बिस्वा शर्मा। अब देखिए ये तो भारत के अट्ठाईस राज्य थे जिनके मैंने आपको वर्तमान में राज्यपाल और मुख्यमंत्री बताए। अब इसी के साथ भारत के आठ केंद्र शासित प्रदेशों को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें दिल्ली के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? तो दिल्ली के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? तो अरविंद केजरीवाल हैं। इसके बाद है पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन है? तो देखिए पुदुचेरी के हाल ही में नए मुख्यमंत्री बने थे जिनका नाम है एन रंगा स्वामी। ये चौथी बार पुदुचेरी के मुख्यमंत्री बने हैं। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। और पुदुचेरी के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं तमिलिसाई सुंदर राजन। अगला क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के उपराज्यपाल कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा देवेंद्र कुमार जोशी। देवेंद्र कुमार जोशी वर्तमान में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के उपराज्यपाल हैं। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल कौन है? तो देखिए आप सभी जानते हैं इस समय जम्मू कश्मीर के वर्तमान उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल कौन है? तो लद्दाख के उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव के प्रशासक कौन है? तो देखिए वर्तमान में दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव के प्रशासक हैं प्रफुल्ल खोदा पटेल। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। इसके बाद है लक्षद्वीप के वर्तमान प्रशासक कौन है? तो लक्षद्वीप के वर्तमान में प्रशासक हैं दिनेश्वर शर्मा। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंडीगढ़ के प्रशासक कौन है? तो देखिए महत्वपूर्ण है कि चंडीगढ़ के प्रशासक कौन है। तो मैं आपको इसके बारे में बता दूं, जो विजेंद्र पाल सिंह बदनौर हैं ये पहले पंजाब के राज्यपाल और चंडीगढ़ के प्रशासक थे, लेकिन इनका कार्यकाल 22 अगस्त को समाप्त हो गया था। अब 27 अगस्त को बनवारी लाल पुरोहित को पंजाब का राज्यपाल व चंडीगढ़ के प्रशासक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था। उसके बाद जो बनवारी लाल पुरोहित हैं ये पंजाब के राज्यपाल तो बना दिए गए, लेकिन चंडीगढ़ का प्रशासक कौन होगा ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है कि चंडीगढ़ के प्रशासक कौन है। जैसे ही क्लियर होगा आप पता चलेगा कि चंडीगढ़ के प्रशासक कौन बने हैं तो मैं आपको बता दूंगा, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।